तो देखे I.S का exam हो या फिर State PCS के जितने भी आपके State PCS के exam है सभी State PCS की बात कर रहा हूँ और I.S के exam की बात कर रहा हूँ जितने भी State PCS हैं आपके सभी State PCS और I.S के पिछले साल के प्रषनों को पढ़ने के बाद आप पाएंगे कि पिछले 30 साल में आयोगों ने सभी प्रस्णों को पूँच लिया है मलब आप 30 साल के प्रस्णों को एक बार देख लिजे आप पाएंगे कि आयोग ने सभी प्रस्णों को पिछले 30 साल में पूँच लिया है कुछ भी नहीं बजा है आयोग से कुछ न कुछ करके कुछ न कुछ करके आप से question पूछे जा चुके हैं तो ऐसे में यदि आप पिछले साल के प्रशनों को अच्छे से गहेंता से एक बार analyze करें तो आप आयोग को बहुत आसानी से पकड़ पाएंगे आपको पता चल जाएगा कि आयोग क्या पूछ रहा है क्या नहीं पूछ रहा है किस चीज को repeat कर रहा है कई बार किसी आयोग का question किसी आयोग में आ रहा है किसी आयोग का question किसी आयोग में आ रहा है तो अब मेरा प्रयास यह है कि आपको मैं वो सारे question जो की बार-बार पूछ जाते हैं, repeat किये जाते हैं, उनको मैं याद करवा दो। State PCS में तो 50% से ज़्यादा question repeated होते हैं, जो की पहले आ चुके होते हैं, हो सकता question पूछने का format बदल दिया गया हो। लेकिन question general study से अधिकांस question current affairs छोड़ दिजे, तो बाकी के question repeated ही होते हैं आपके, तो ऐसे में जो question आपसे बार-बार repeat किये जाते हैं, आपसे पूछे जाते हैं, उन सभी questions को आपको समझना है, ठीक है, ये मैंने आज जो topic उठाया है आपका, ये आपका पर्यावरण की विसेव जैव विदिता की विसेवस्तु है, जैयो मंडल आरक्षी छेत्र, जैयो मंडल आरक्षी छेत्र से हर वर्स question पूछता ही पूछता है, ये दिमाग में बठा लीजे, जैयो मंडल आरक्षी छेत्र से question पूछता ही पूछता है, ठीक है, तो पहले मैं दो चार बाते आपको ज देख पार है ना यह आपका एक कोश्चन है इस कोश्चन का अंसर अभी मैं आपसे लूँगा लेकिन पहले थोड़ा बहुत जयामंडल अरक्षित छेट के बारे में आपको बता दूँ देखे बरतमान में भारत में टोटल 18 जयामंडल अरक्षित छेट में कितने हैं 18 जयामं यूनेस्को में हैं आपके यूनेस्को के द्वारा इनको विश्व विराशत जयामंडल अरक्षित रेडी पे इसको मैप कारिकरम जो चलता है 20 संजाल में समलित कर रखा है अब ये 12 कौन से हैं इनसे question पूछता है इसके बाद ये 18 कौन से हैं इनसे भी question पूछता है सबसे proper एक list आती है और list से question हर वर्स हर वर्स आपसे पूछे जाते हैं मेरा काम ये रहेगा कि मैं आपको सारी चीज़े बता दू तो अभी सबसे पहले आप लोग pen कागिज ले लिजेगा मैं यहाँ पे जयम मंदा नरक्षी छेत्र और कब उसकी स्थापना हुई ये सारी चीज़े आपको बता दूँगा इसके बाद जब हम question करेंगे तो हम चीज़ों को discuss करेंगे मैं चाहता हूँ एक बार पहले आपको मैं बता दिता हूँ अपने मंद से फिर आपसे question पूछने में अच्छा लागेगा मुझे ठीक है साहएद हो सकता है आप में से बहुत से लोग जयम मन रक्षी छेत्रों को नहीं पढ़े हो ठीक है देखे जो प्रकति है और मानो है प्रकति और मानो का दोनों का सहवास रहे है ना और दोनों के माध्यम से दोनों के आपस में साहचारे के माध्यम से प्रकतिक बिविदिता हमेशा के लिए बनी रहे तो इसके लिए प्राकति में रहने वाले जितने जिव जनतु हैं जितने भी अनुवान सिक्ता हैं मलब विवन प्रकार की अनुवान सिक्ता हैं सबको अपने ही स्थान में सनरक्षित करने के लिए स्वाय स्थाने सनरक्षित इंसिट्यू कंजरवेशन के लिए जयमनल रक्षित छेतर का concept है जैसे नेशनल पार्क हो गए, वन्जीव अबेरंड हो गए यानि जहाँ पर प्रकति रह रही है जहाँ पर नेचर है जहाँ पर जयवित्ता है उसको उसी इस्थान पर क्या कर देना? सनरक्षित कर देना ठीक है? तो ये भी आपका उसी से जुड़ा हुआ कारक्रम है जैसे राष्टि उद्यान है, नेशनल पार्क है या तो उनी में से एक है और इसके तहें तो मानों के सहचर को मानों के सहवास को भी जोड़ दिया गया है तो देखें अभी क्या क्या है कौन कोन है इस चीट को मैंने बहुत समग्रता से पर्यावरण के पूरे चेप्टर में पढ़ाया है इन्वायर्मेंट की क्लास आप लोग की जो है ओनलाइन बेच में वहाँ पर मैंने जैव मनलक्षित चेत्र या फिर समुदाइक आगार क्या है पवित्र वन क्या है राष्ट्यू द्यान क्या है वन इजीव अभेरंड क्या है सारी चीज़े मैंने वहाँ पर डेटेल से पढ़ाई है यहाँ पर अब लिष्ट कराऊंगा फिर कोस्टन्स आप लोग से हल कराऊंगा ठीक है क्रम से आप लोग याद करते जाएगा एक है अचना कमार हर तरीके का कोस्टन पूस्ता है अचना कमार अचना कमार अमर कंटक मद्ध प्रदेश में है आपका यूनेस्को की वर्ड हेरिटेस साइट है अमर कंटक लिख लिजेगा लिष्ट बना लिजेगा इसको जो है जो जया मंडल अरक्षी छेतर में कब इस्थापित किया गया है 2005 में 2005 में इसको इस्थापित किया गया ठीक है अचना कमार अमर कंटक को ठीक है इसके बाद है अगस्ता मलाई अगस्ता मलाई ठीक है यह सब प्राक्तिक छेत्र हैं पर्वतिय छेत्र हैं इसको 2001 में स्थापित किया गया है कब किया गया 2001 में तो आपसे इस्थापना वर्स भी पूचा जाता है इसलिए आपको इस्थापना वर्स भी पता होना चीए दिहांग दिबांग जो आपका है इसको 1998 में इस्थापित किया गया था 1998 में इस्थापित किया गया था दिहांग दिबांग को लेकिन अभी ये UNESCO की वर्ड हेटर साइड में नहीं है ये UNESCO की वर्ड हेटर साइड में है ये भी अगस्ता मलाई भी UNESCO की वर्ड हेटर साइड में है दूसरा दिहांग दिबांग 1998 में था और ये वर्ड हेटर साइड में नहीं था इसके बाद आपका डिब्रू सैखोवा डिब्रू सैखोवा जो आपका है ये 1997 में इसको इस्थापित किया गया था डिब्रू सैखोवा को इसके बाद आपका ग्रेट निकोबार ग्रेट निकोबार ग्रेट निकोबार भी आपका वाल्ड हेरिटेस साइट है वाल्ड हेरिटेस साइट नाइटीन अटीन पर बना नाइटीन अटीन पर आपका ये इसको इस्थापित किया गया था इस्थापना वर्स है मैं आपको लि को बार ठीक है ग्रेट टिंको बार के बाद अगला है मनार की खाड़ी मनार की खाड़ी भी आपका अधिके पूरा प्राक्तिक छेत्र है मनार की खाड़ी मनार की खाड़ी भी आपकी युनेस्को में समलित है मनार की खाड़ी 1989 को ठीक है तो यह क्रम से लिख लिजेगा अगस स्थापना वर्स है इसका 1998 इसके बाद अगला है नील गिरी नील गिरी भी आपका ये भारत का पहला है नील गिरी ये भारत का पहला है 1986 नील गिरी 1986 ये भारत का पहला है नील गिरी भारत का पहला है ठीक है फिर अपना नो क्रेक नो क्रेक देखो नील गिरी भी उनेस्को में समलित है ज्यान रखेगा नील गिरी भी उनेस्को में समलित है नो क्रेक है 1988 इसके बाद आपका है नो क्रेक के पंच मढ़ी पंच मढ़ी भी उनेस्को में समलित है नोक्रेक भी उनेस्को में समलित है पंच मढ़ी और ये भी 1999 पे ठीक है पंच मढ़ी और ये दोनों नोक्रेक दोनों समलित है इसके बाद आपका है सिमली पाल सिमली पाल उडिशा में है ये सिमली पाल सिमली पाल है 1994 पे 1994 पे 1994 पे इसके बाद आपका सुंदर बन सुंदर बन सुंदर बन है 1989 पे ठीक है ये भी आपका युनेस्को की World Heritage Site या कह सकते हैं कि जो जयमडर रख्षी छेत्रों के संजाल है उसमें समली थै इसके बाद कक्ष रान अफिकश ये 2008 में जुड़ा है 2008 में गुजराथ में 2008 में इस्थापित किया गया है इसके बाद कोल्ड देजल्ट है अपका सीतमरुस्थल है सीतमरुस्थल लड्दाक में पढ़ता है दो जू cold desert है cold desert आपका जो है ये 2009 में है 2009 में स्थापित किया गया है इसके बाद सेशा चलम पहाडिया इसके बाद सेशा चलम पहाडिया जो आपकी है इनको जोड़ा गया है 2010 में और अभी latest है पन्ना पन्ना बारवा बना है युनेसको में जोड़ने वाला 2011 में पन्ना को जोड़ा गया है ठीक है युनेसको में तो यह आपको क्रम मलब date wise आपको पता होना चाहिए कि कब कौन सा बना इससे भी question आपके बहुत सारे पूछे जाते हैं बहुत सारे question आप सभी लोग एक बाल लिखते जाईए जितनी चीज़े मैंने लिस्ट में बनवाई हैं लिखना है ना आप लोग सभी को लिखना है ठीक है नीलगिरी सबसे पहला है आपका नीलगिरी 19 86 पह है यह नीलगिरी अचना कमार अमर कंटक 2005 में अगस्ता मलाई हो गया यह दोनों यह भी हो गया दिहांग दिबांग डिबरु सैखोवा ग्रेट निकोवार मननार की खाड़ी नंदा देवी नीलगिरी नो क्रेक पंचमडी सिम्लिपाल सुंदरवन कक्ष सीत मरुस्थल स इसा चलम पन्ना ठीक है इन में से अचना कमार अमर कंटक जो आपका है युनेस्को की वर्ल्ड एरिटेस साइट है यह अगस्ता मलाई यह भी युनेस्को में समलित है ठीक है इसके बाद ग्रेट निकोवार युनेस्को में समलित है मननार की खाड़ी युनेस्को में समलित है नंदा देवी उनेसको में समलित है निल गिरी उनेसको में समलित है नो क्रेक पंच मडी सिपली पाल सुन्दर बन ठीक है इसके बाद आपका पन्ना तो कितना हो गया एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नव दस ग्यारा एक कौन सा है इनमें से एक कोई बचा आपका हाँ निल गिरी हो गया आपका नंदा देवी हो गया निल गिरी नंदा देवी इसके बाद सुन्दर बन हो गया मनार की खाड़ी हो गया आपका मनार की खाड़ी हो गया इसके बाद नो क्रेक हो गया नो क्रेक हो गया पंच मडी हो गया आपका यहां पे कहा है पंचमडी यह राप पंचमडी पंचमडी हो गया पंचमडी के बाद थिपली पाल हो गया ग्रेट निकोबार ग्रेट निकोबार हो गया आपका अगास्ता मलाई कंचन जंगा और पन्ना कंचन जंगा यहां पे नहीं लिखा हुआ है एक है आपका कंचन जंगा एक बचा आपका ठीक है एक है आपका कंचन जंगा कंचन जंगा ठीक है यह भी आपका युनेस्को में संब्लित है टोटल बारा युनेस्को में है टोटल हैं अठारा बारा युनेस्को में संब्लित है 12 किसमे हैं UNESCO में समलित है 18 में से 12 जेव मंडल अरक्षि छेट UNESCO में समलित है इतना आपको याद कर लेना है clear है trick वगारा नहीं है बेटा trick वगारा कुछ भी नहीं है trick की बात नहीं करेंगे यहापे directly याद करो इनको पहले trick याद करो फिर इनको याद करो यह सब कुछ नहीं है 18 यह 18 एक बार आपको इनको 2-3 बार देख लेना है बस ठीक है दो बार तीन बार इसको देख लेना है clear है चलिए अब आगे चलते हैं अब थोड़ा सा question देखते हैं मैं आपका questions को लेकर के आपसे discuss करूंगा question आपके सामने आएगा आप उसका answer बताएंगे और इसके बाद फिर हम आगे discussion करेंगे ठीक है question answer को लेकर के हमारा एक discussion होना प्रारम हो जाएगा यह question आपके सामने इसका answer दीजे सभी लोग ये question आपके सामने इसका अंसर दीजे सभी बच्चे अंसर दीजे जीव मंडल अक्षित छेत परिरक्षन छेत रहे घास इस्थल का क्रिसी उत्पादन का वाय मंडल संतुलन का अनुवांसिक विविन्नता का पूछा जाता है ये कर ते रही है पूछा जाता है आपको जानकारी इसमें होना चाहिए चिस के जाव मंडल अ रख्षित छेत जितने भी हैं कि अब इसमें कुछ लोग वी दी रहे हैं सर्व पंणा में डावट 2 हो गया है बेटा पंणा में डावट नहीं है पन्ना भी है, लेटेस्ट पन्ना ही है, C वाले भी है, D वाले भी है, इसका सही अंसर D है, अनुवानसिक विविद्धता का, इसका सही अंसर है D, अनुवानसिक विविद्धता का, किसका है, अनुवानसिक विविद्धता का, क्यों, जीव मंडल अरक्षित छेत का परियक्ष का निवास स्थान भी होता उसे जर्मड लक्षिक छेत के तौर पे गोसित किया गया तो जीवों की अनुवानसिक्ता को बनाए रखने के लिए सनक्षण प्रदान किया जाता है क्यों ग्रास लाइंड एरिया नहीं है घास भी अनुवानसिक्ता में एक हिस्सा है है ना क्रिसी कुश्चन है आपके सामने यह है निम लिखित में से कौन युनेस्को के जयो मिंडल में समलित नहीं है यह बताइए आप लोग हाँ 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 अब यह देखो आसान सा है हमारा डिसकसान अभी हुआ है इतना सारा तो इससे आप लोग अंसर निकाल लोगे बहुत कठिन नहीं है अभी तो डिसकसन हुआ है ना 12 में आपको लिस्ट बताय है संदर बन है मनार की खाड़ी है नीलगिरी है रन ऊफ कक्ष नहीं है ठीक है तो इसका सही अंसर क्या होगा ये गलत किया तो फिर क्या किया कुछ नहीं किया है न कक्षकरान इसका ठीक है भाई चलो आगे चलते हैं अगला कुश्चन है ये और भी आसान है अभी देखो ऐसे कुश्चन पूछता है बलाब इसको हलके में नहीं लेना ऐसे कुश्चन पूछे जाते हैं आप लोगों से अगला है आपका, नंदा देवी जयो मंडल किस राज्य में स्थित है, अब ये लोकेशन पूछ रहा है आपसे, पहले ये पूछ रहा था कि कौन सा यूनेश्को में है, कौन सा नहीं है, ठीक है, तो आपको टाइप देखना है questions के, आपको टाइप देखना है, फिर उसी हिसा आपसे पढ़ा है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, अब आसान है, एक तरीके से देखा जाए, तो इसका अंसर आप लोगों को पता होगा, नंदा देवी के बारे में सब जानते है, नंदा देवी ये glacier है, है ना, पूरा particular glacier उसके आसपास के हिस्सा जितना भी हिस्सा है, उसको क्या किया गया, जर्म मंडल अच्छी छेट के तौर पे, तो इसका सई अंसर D है, उत्तरा खंड है, सब को पता है, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, अगले question की तरफ, अगला question है आपका, अब ये question थोड़ा सा अच्छा है, इसको पढ़ना है पहले डरना नहीं है इसको, डरना नहीं, IS का question है, 2019 में पूछा किया था, तो अब IS का question है, तो थोड़ा सा उसकी इस्तिती भी अच्छी ही होगी, निमली कितमे से कौन सा अगस्ता माला जियूमंडर रिजर्व में आते अब जब तक आपको पता नहीं होगा कि यहां पर पर्टिकुलर छेत्र मतलब, इसने क्या किया, अगस्ता माला की location के बारे में जानने का प्रयास किया, कि अगस्ता माला की location को आपको detail में देखना है, अब देखो समझ लोग यदि IS में यदि question आ रहे है, जयामंडर रक्ष पर प्रोजेक्ट टाइगर भी आ सकते हैं, राश्टी उद्यान भी आ सकते हैं, और वहाँ पर मानवी अबादी, सब कुछ हो सकता है, अब ये question पढ़िए पहले, निम लिखित में से कौन अगस्ता माला जयामंडर रक्षी छेत्र में आते हैं, नेयार, पेपारा, अब ये आपको पता ही नहीं होगा किसी को भी, जब पता नहीं होगा तो आप नहीं कर पाओगे, देखें, अगस्ता माला जयामंडर जो आपका, ये पहले तो इसकी location आप देखें, जयामंडर रिजर्ब है कहां पे, ये पश्मी घाट में अवस्तित हैं, केरल वाले छेत् में फैला हुआ ये, ये पश्मी घाट में, भारत का नक्सा याद रखें, पश्मी घाट पे आईए, पश्मी घाट में आपका महराष्ट हो गया, फिर उसके बाद गोवा हो गया, गोवा के बाद करनाटक है, फिर केरल है, है ना, है ना, यानि कि कॉंकर टट है, कॉंकर ट होगा तब तक आप नहीं कर पाएंगे काला कर मुंथुराई बाग रिजर्व इसी में पढ़ता है वहलाव इसी रिजर्व अगस्ता माला के अंदर ही यह है ने यार भी है पेपारा भी है सारदेनू वन प्राणी अभ्यारण भी है ये सारी चीज़े अगस्ता माला के अंतरगत समलित हैं ये आपको पता होना चाहिए अगस्ता माला को युनेस्को में 2016 में समलित किया गया था 2016 में युनेस्को के अंतरगत इसको भी समलित किया गया है ठीक है तो आपको जब तक पता नहीं होगी तब तक आप इसे कर नहीं पाएंगे ठीक है चलिए फिर आज के लिए इतना ही रखेंगे आपका आज के लिए इतना ही रखते हैं है ना